कर आ रही है कि केशव प्रसाद मौर्य विधायकों से कहीं ना कहीं मीटिंग्स करते हुए नजर आ रहे हैं और इस बात की खबर योगी आदित्यनाथ को नहीं है। और जाहिर सी बात है, ये अंतरकलह की स्थिति जो है, यादव ने यह बयान दिया था कि aparna yadav का भारतीय जनता पार्टी में अपमान हो रहा है और ये सिर्फ aparna yadav का अपमान नहीं है बल्कि पूरे यादव परिवार का अपमान है। तो इसको देखते हुए भी ये संकेत लगाए जा रहे हैं कि aparna yadav को लेकर के समाजवादी पार्टी खुद चिंतन मंथन कर रही है और aparna yadav सही मौके।
क्या भारतीय जनता पार्टी की अंदरूनी कलह को देखते हुए भारतीय जनता पार्टी से अब कई विधायक, कार्यकर्ता, सांसद, नेता क्या अब पार्टी का साथ छोड़ते हुए नजर आएंगे? क्या उत्तर प्रदेश जहां भारतीय जनता पार्टी चुनाव लगातार जीतती हुई नजर आई है, लेकिन लोकसभा चुनाव का परिणाम भारतीय जनता पार्टी पर जो भारी पड़ा है, आगामी विधानसभा चुनाव से पहले उपचुनाव में भारतीय जनता पार्टी क्या फंस जाएगी? नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। उत्तर प्रदेश में 10 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने जा रहे हैं और उपचुनाव से पहले जहां समाजवादी पार्टी ने कमर कसते हुए अपने विधायकों संग एक बड़ी बैठक लखनऊ दफ्तर में की, तो वहीं भारतीय जनता पार्टी अपनी अंतर्कलह को सुलझाने हुए में लगी हुई है, जहां भारतीय जनता पार्टी में गुटबाजियों का दौर शुरू हो चुका है, जहां केशव प्रसाद मौर्य हैं एक तरफ, तो वहीं दूसरी तरफ सीएम योगी आदित्यनाथ हैं और दोनों आपस में नाराजगी पैदा करते हुए नजर आ रहे हैं। दोनों के बीच में नाराजगी है और यही नाराजगी उपचुनाव और विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को भारी पड़ सकती है, क्योंकि जहां प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी इस्तीफे की पेशकश करते हैं, जहां राज्य मंत्री सोनम किन्नर इस्तीफा दे देती हैं, तो वहीं भारतीय जनता पार्टी से आवाज निकल रही है कि फिर से इस्तीफे का दौर शुरू हो सकता है। विधायक पद से इस्तीफा दिया जा सकता है, सांसदीय पद से इस्तीफा दिया जा सकता है, क्योंकि आगामी विधानसभा चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी की स्थिति सही नहीं होती है तो भारतीय जनता पार्टी से अलग होने का फैसला लिया जा सकता है। और इस फैसलों में एक और नाम गूंजता हुआ नजर आता है, वो नाम है mulayam singh yadav की छोटी बहू aparna yadav का। aparna yadav 2022 में भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुई थी, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने तब से लेकर अब तक aparna yadav को कोई भी बड़ी जिम्मेदारी भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व से नहीं दी। आज ये तस्वीर है कि भारतीय जनता पार्टी अपना वजूद उत्तर प्रदेश में खंगालती हुई नजर आ रही है। ऐसी स्थिति में aparna yadav अब क्या करेंगी? भारतीय जनता पार्टी से अलग होंगी, समाजवादी पार्टी का दामन थामेंगी या फिर खामोश रहेंगी और समय का इंतजार करेंगी? इससे जुड़े हुए कई और तमाम सवाल बनते हैं। मेरे सहयोगी सिराज मेरे साथ मौजूद हैं। सिराज, क्या लगता है कि जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी में अंदरूनी कलह देखने को मिल रही है, जहां दो गुट अलग-अलग नजर आते हैं, दो गुट बटे हुए दिखाई देते हैं। ऐसी स्थिति में aparna yadav क्या करेगी, क्योंकि सूबे में उपचुनाव भी होने वाले हैं और टिकट को लेकर भारतीय जनता पार्टी अभी तक कोई फैसला नहीं कर पाई है।
जी देखिए, जिस तरीके से लोकसभा चुनाव में जो नुकसान हुआ है भारतीय जनता पार्टी को, उसके बाद से अंतरकलह जो है लगातार भारतीय जनता पार्टी में बढ़ती हुई नजर आ रही है और माना यही जा रहा था कि योगी आदित्यनाथ की जो कुर्सी है वो उनके हाथ से जा सकती है, यानी सीएम पद से वो हटाए जा सकते हैं। हालांकि जेपी नड्डा ने इस पर अपनी बातों को जरूर रखा, उन्होंने कहा कि सीएम योगी अभी जो है मुख्यमंत्री के पद पर बने रहेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं जो अंतरकलह की स्थिति है इस बात से भी दर्शाया जा सकता है कि आज जिस तरीके से केशव प्रसाद मौर्य जो कि डिप्टी सीएम है और योगी सरकार में मंत्री ओम प्रकाश राजभर जो है मुलाकात करते हैं और खबरें यह भी निकल कर आ रही हैं कि केशव प्रसाद मौर्य विधायकों से कहीं ना कहीं मीटिंग्स करते हुए नजर आ रहे हैं और इस बात की खबर योगी आदित्यनाथ को नहीं है। और जाहिर सी बात है ये अंतरकलह की स्थिति जो है वो पैदा हो रही है। इसको लेकर के उपचुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी उजागर नहीं करना चाहती, क्योंकि जिस तरीके से लोकसभा चुनाव में कहीं ना कहीं हार का सामना करना पड़ा, उसी तरह भारतीय जनता पार्टी को नुकसान झेलना पड़ सकता है। लेकिन जिस नाम का आपने जिक्र किया aparna yadav का, मुझे लगता है कि जो परिस्थितियां बन रही हैं खासतौर पर भारतीय जनता पार्टी में, जो उनके नेता हैं वो खुद में लड़ते हुए नजर आ रहे हैं टिकट को लेकर के, पद को लेकर के। मुझे लगता है ऐसी स्थिति में aparna yadav खुद को असहज महसूस कर रही हैं भारतीय जनता पार्टी में, क्योंकि लोकसभा चुनाव में भी उन्होंने इच्छा जाहिर की थी कि मैं कहीं ना कहीं लोकसभा चुनाव लड़ती हुई नजर आऊंगी, मैं लड़ सकती हूं चुनाव, मुझे टिकट दीजिए। लेकिन तमाम जद्दोजहद के बाद उन्हें टिकट नहीं दिया गया और यही वो प्रमुख कारण है जिसकी बदौलत कहीं ना कहीं aparna yadav को कह सकते हैं कि वापसी करने की वजह बन रही है। और जिस तरीके से लोकसभा चुनाव के मद्देनजर जब शिवपाल सिंह यादव ने यह बयान दिया था कि aparna yadav का भारतीय जनता पार्टी में अपमान हो रहा है और ये सिर्फ aparna yadav का अपमान नहीं है बल्कि पूरे यादव परिवार का अपमान है, तो इसको देखते हुए भी ये संकेत लगाए जा रहे हैं कि aparna yadav को लेकर के समाजवादी पार्टी खुद चिंतन मंथन कर रही है और aparna yadav सही मौके की तलाश में है।
देखिए, यहाँ पर सिराज ये भी सवाल उठता है, क्या महिलाओं का सम्मान भारतीय जनता पार्टी में नहीं होता है? जहां केसरगंज से पूर्व सांसद बृजभूषण शरण सिंह का टिकट इसलिए काटा जाता है ताकि इसका असर चुनाव परिणाम पर ना पड़े, और केसरगंज से टिकट काटने का मकसद ये होता है कि बृजभूषण शरण सिंह खुद ही यौन शोषण मामले में घिरे हुए हैं, टिकट दिया गया तो वेस्ट जाएगा, यानी कि बर्बाद हो सकता है, वो सीट उनके हाथ से जा सकती है, इसलिए उनके बेटे को यहाँ पर टिकट दिया गया। तो यहाँ पर महिलाओं का सम्मान नहीं है, बल्कि एक डर है कि किसी न किसी वजह से टिकट जा सकता है उनके हाथों से। अब ऐसे में करहल विधानसभा सीट पर भारतीय जनता पार्टी फैसला नहीं करती, समाजवादी पार्टी की तरफ से फैसला किया जाता है कि यादव चेहरे को उतारा जाएगा। क्या सपा की तरफ से aparna yadav यादव चेहरे के रूप में उतरती हुई नजर आ सकती हैं?
जी बिल्कुल, ये मुझे लगता है एक जो है समीकरण जरूर बैठा सकती है भारतीय जनता पार्टी की aparna yadav को करहल सीट से मौका दिया जाए, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी हमेशा से चाहती है कि यादव परिवार के खिलाफ ही aparna yadav को मौका दिया जाए। लेकिन aparna yadav खुले तौर पर कह चुकी है कि वो परिवार के किसी भी सदस्य के खिलाफ कभी भी चुनाव नहीं लड़ेंगी और यही वो प्रमुख वजह है जिसकी वजह से भारतीय जनता पार्टी aparna yadav पर दाव नहीं खेल रही है। लेकिन अब जो परिस्थितियां बन रही हैं, मुझे लगता है कि अगर aparna yadav समाजवादी पार्टी में वापसी करती हैं उपचुनाव से पहले, तो जाहिर सी बात है कि कहीं ना कहीं आ, समाजवादी पार्टी aparna yadav को मौका दे सकती है, क्योंकि करहल सीट है वो आ, कह सकते हैं कि सपा का गढ़ है। mulayam singh yadav का वहां से अच्छे खासे आ, कह सकते हैं रिश्ते माने जाते हैं। तो मुझे लगता है वहां पर उन्हीं के परिवार से किसी सदस्य को उतारना ये सपा के लिए एक मास्टर कार्ड हो सकता है और इसी को लेकर के कहीं ना कहीं कयास लगाए जा रहे हैं कि aparna yadav अगर वापसी करते हैं तो उन्हें करहल से मौका मिल सकता है।
aparna yadav की बात करें तो हाल ही में aparna yadav एक भरे मन से mulayam singh yadav की तारीफ करती हुई नजर आई और यहां तक कहती हुई नजर आई कि स्वर्गीय mulayam singh yadav ने यादव समुदाय को आगे बढ़ाने का काम किया है और आज aparna yadav की ये स्थिति है कि भारतीय जनता पार्टी उनको लेकर कोई फैसला नहीं कर पाती है। वहीं shivpalyadav की बात करें जो राष्ट्रीय महासचिव हैं समाजवादी पार्टी के, वो लोकसभा चुनाव के मद्देनजर एक संकेत देते हैं कि aparna yadav परिवार की बहू हैं, संस्कार बरकरार हैं और सपा में आती हैं तो बड़ी जिम्मेदारियां जरूर दी जा सकती हैं। अब जहां aparna yadav को लेकर ये संकेत दिए जा रहे हैं तो वहीं बात करें भारतीय जनता पार्टी ने aparna yadav को लोकसभा चुनाव में भी कोई भी सीट नहीं दी। इसका खामियाजा ये भुगतना पड़ा कि भारतीय जनता पार्टी इस बार उत्तर प्रदेश में कम सीटों को जीतती हुई नजर आई। एक आखिरी सवाल रहेगा सिराज आपसे, केशव प्रसाद मौर्य को ऑफर akhileshyadav ने दिया कि मानसून ऑफर है, सौ विधायक लाइए और सरकार बनाइए। ये ऑफर केशव प्रसाद मौर्य को तो दिया गया, लेकिन क्या इस ऑफर के जरिए पूरी भारतीय जनता पार्टी टूटती हुई नजर आ सकती है?
जी, मुझे लगता है कि ये ऑफर था, जाहिर सी बात है केशव प्रसाद मौर्य को देखते हुए जो भारतीय जनता पार्टी में परिस्थितियां बन रही हैं, लेकिन ये मुझे लगता है कि एक तंज था और इसको देखते हुए देखिए कोई भी पार्टी है या कोई भी छोटी पार्टी हो चाहे बड़ी पार्टी हो, अगर ऑफर मिलता है तो जाहिर सी बात है जिसको जहां फायदा मिलता है वहां जाता है। अब विचारधारा की जो लड़ाई है, जो विचारधारा की सियासत है, वो हमारे देश में बची नहीं है। देखिए आप नीतीश कुमार की बात कर लें या फिर एकनाथ शिंदे की बात कर लें, अजीत पवार की बात कर लें, तमाम जो बड़े फहरिस्त है एक नामों की, वो कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी हो, समाजवादी पार्टी हो या तमाम जो विपक्ष की पार्टी है, उन उनसे कहीं ना कहीं नेता जो है वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए हैं और भारतीय जनता पार्टी के कई नेता भी कहीं ना कहीं जो तमाम पार्टियां उनमें शामिल हुए हैं। तो मुझे लगता है कि ये सब फायदे को देखते हुए किया जाता है और जाहिर सी बात है जिस तरीके से akhileshyadav ने ऑफर दिया है, अगर उनको कहीं ना कहीं akhileshyadav सहूलियत देते हैं, जो मुकाम जो इज्जत उन्हें भारतीय जनता पार्टी में नहीं मिल रही, तो इससे मुझे लगता है भारतीय जनता पार्टी असहज महसूस कर सकती है और आने वाले समय में टूट की कगार पर भारतीय जनता पार्टी देखी जा सकती है।
जी बिल्कुल, अब देखना होगा कि केशव प्रसाद मौर्य के जरिया हो सकते हैं कि aparna yadav भी समाजवादी पार्टी में वापसी कर ले और भारतीय जनता पार्टी अगर अपनी स्थिति को सुलझा नहीं पाती है तो aparna yadav को ये फैसला लेना अब मजबूरी बनता हुआ नजर आएगा। क्या वाकई ऐसा होगा? क्या लगता है आपको? क्या है आपकी राय इस मुद्दे को लेकर? कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दें। देखते रहें SPN9news। धन्यवाद।